समाजवादी पार्टी से मुस्लिम नेताओं की नाराजगी के बाद सपागडबंधन के साथ ही जयन चौधरी आजम खान के घर गए तमाम तरह की खबरें आई कि जयन चौधरी आजम खान को RLD में अपने साथ लाने के लिए रामपुर में आजम खान के परिवार से मिले कुछ लोगों ने कहा अखिलेश आदव ने जयन चौधरी को आजम खान के घर भेजा था जब अखिलेश शादव से नाराज आजम खान के परिवार से जयन चौधरी की मुलाकात के बारे में सवाल किया गया तो अखिलेश शादव ने इसका ये जवाब दिया अखिलेश अदव ने कहा कि नेताओं का किसी से मिलना अच्छी बात है कोई मिलता है तो अच्छी बात है लेकिन पत्रकार के आगे के सवाल पर अखिलेश यदव नाराज हो गए वैसे तो यूपी की राजनीती में दिल्चस्पी रखने वाले हर आदमी के मन में ये सवाल जरूर था कि जहन्त को आजम के घर किस ने भेजा आखिलेश की नाराजगी से मालूम चलता है कि आखिलेश शादव ने नहीं भेजा है इसका मतलब है कि RLD वाले जहन्त चोदरी आजम खान के परिवार से मिलकर अपनी अलग राजनितिक फिल्ड सजा रहे हैं और अगर ये अटकले ठीक हैं तो RLD के साथ सपा का गडबंधन भी खात्मे की कगार पर दिखाई दे सकता है झाल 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 झाल